हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम फिर से करने जा रहे हैं एक बार जीके और जीएस पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे दोस्तों SSC CGL Tier 2 के लिए सवाल। तो स्टार्ट करने से पहले सभी को भर भर के गुड आफ्टरनून। और जी यहाँ पे दृशित, सृष्टि, ड्रीमर, हिमेश, अजमा, सभी लोगों को दोस्तों यहाँ पे गुड आफ्टरनून। एक बार फटाफट से दोस्तों सभी लोग शेयर कर देंगे, जिससे सभी लोग यहाँ पे जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सके। तो बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग अपने मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का मोटिवेशनल कोट है, ना पूछ कि मेरी मंजिल कहाँ है, ना पूछ मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफर का इरादा किया है, ना हारूंगा हौसले चाहे कुछ भी हो जाए, ये मैंने किसी और से नहीं खुद से ये वादा किया है, खुद से ये वादा किया है। तो दोस्तों जब हमने अपने मंजिल को तय करना है तो हमने दोस्तों डिसाइड किया है तो हम ही उसको करेंगे, ठीक है। और हमें हारना नहीं है, हमें दोस्तों मेहनत करना है और अपनी जीत को हासिल करना है, ठीक है। और इसी मोटिवेशनल कोट के साथ आगे बढ़ेंगे। सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से यस टाइप करेंगे। अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस आपके लिए क्लियर है तो फटाफट से यस कर देंगे, जिससे आप लोग फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो यहां पर यस यस आ चुका है। बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। और पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने ये रहा, Pateti is the festival of. दोस्तों पपेती का त्योहार जो है वो किसका है? पारसी का है, हिंदू का है, क्रिश्चियंस का है या फिर इस्लाम का है? सभी लोग बताएंगे दोस्तों पपेती जो त्योहार है वो किसका है, यहां पे आपसे पूछा गया है। फटाफट से। तो यहाँ पे ए ए ए कह रहे हैं दोस्तों, जितने लोग ए कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा पारसियों का ये त्योहार है दोस्तों। और आपसे दोस्तों ये भी पूछा जाता है कि नवरोज जो त्योहार है वो किसका है, वो भी पारसियों का है, उसको हम लोग न्यू ईयर कहते हैं। क्या दोस्तों? न्यू ईयर कहते हैं। नवरोज जो त्योहार है किसका? पारसियों का, वो भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, as per the census 2011 which of the following state UT has literacy rate of more than 90%। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता दर 90% से अधिक है? क्या वो त्रिपुरा है, मिजोरम है, गोवा है या फिर दोस्तों राजस्थान है? जल्दी से बताएंगे। यहां पे कह रहे सर मिजोरम होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर त्रिपुरा होना चाहिए, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग मिजोरम मिजोरम कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? मिजोरम यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब दोस्तों हम अगर हम बात करें सेंसस की, हमने बात की थी सेंसस जो है सबसे पहले कब आया था दोस्तों? 1871 में आया था क्या, या 1872 में? 1872 में किसके समय में आया था दोस्तों? ये मायो के समय में आया था। लेकिन ऑफिशियल ऑफिशियल कब आया था दोस्तों? ऑफिशियली सबसे पहले कब आया था? तो ऑफिशियली 1881 में आया था। किसके समय में? रिपन के समय में, ठीक है। सेंसस जो है दोस्तों कितने साल पर आता है? 10 साल पर आता है, ठीक है। 2011 सेंसस की अगर हम बात करें, इसकी थीम पूछी जा सकती है। थीम क्या थी दोस्तों? Our census our future. क्या थी दोस्तों थीम इसकी? Our census our future इसकी थीम थी, ये आपको याद रखना है। अब देखिए मिजोरम की बात की गई तो मिजोरम की कितनी दोस्तों लिटरेसी रेट थी? 93% थी, ये आप याद रखेंगे, ठीक है।
चले अगले क्वेश्चन पे, चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। अच्छा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे मेल की कितनी थी, मेल की अगर मिजोरम में मेल की बात की जाए तो मेल की थी दोस्तों 93 पॉइंट समथिंग थी, ठीक है, और फीमेल की दोस्तों 82%। क्या दोस्तों फीमेल की जो थी वो 82% थी, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, what is the meaning of Mohini Attam. दोस्तों यहां पर पूछा गया है मोहिनी अट्टम का क्या अर्थ है, क्या वो ब्यूटीफुल वुमेन डांस है, स्टोरी टेलर है, ब्यूटीफुल डांस है, या इनमें से कोई भी नहीं? फटाफट से बताइए दोस्तों यहाँ पे। निहारिका वेरी गुड, हिमेश बहुत बढ़िया, दृशित, राश्री, अंगद वेरी गुड। दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्यूटीफुल वुमेन डांस। अब देखिए दोस्तों मोहिनी अट्टम जो है ये कहाँ पे परफॉर्म किया जाता है, केरला में परफॉर्म किया जाता है। मोहिनी अट्टम दोस्तों एक क्लासिकल डांस है। क्या दोस्तों ये है क्लासिकल शास्त्रीय नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है, ये याद रखेंगे। और दोस्तों इसके लिए हमने एक नेम याद किया था, बहुत ही अच्छे परफॉर्मर है एक सुनंदा नायर। कौन दोस्तों? सुनंदा नायर, उनका नाम याद रखेगा, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं दोस्तों कि केरला में और कौन से डांस परफॉर्म किए जाते हैं, तो दोस्तों मोहिनी अट्टम तो है ही, साथ में कथकली, कौन सा दोस्तों? कथकली है, ठीक है। छकियार कुट्टू है, क्या दोस्तों? छकियार कुट्टू है, ये भी याद रखिएगा, छकियार कुट्टू। उत्तम थुल्लल, क्या दोस्तों? उत्तम थुल्लल यहाँ का डांस है, उत्तम थुल्लल, ठीक है। कोकई कोकई अट्टम है दोस्तों, ये आपको कुछ डांस जो आपसे पूछे जा सकते हैं केरला से संबंधित है। दोस्तों इस बार आपसे क्या पूछा गया था एग्जाम में कि which dance is colour face dance, ठीक है, कलर फेस डांस कौन से डांस को कहते हैं, तो दोस्तों उसका आंसर होना चाहिए कथकली, ठीक है। चले अगले प्रश्न पे, वेरी गुड, यहाँ पे पार्ले जी, मंगेश, सृष्टि। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, along which of the following rivers banks the famous temple of Badrinath is located. निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का जो है प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? अलकनंदा, भागीरथी, मंदाकिनी और गंगा, कौन सी नदी के किनारे है? यहाँ पे कह रहे सर इसमें होना चाहिए ए ऑप्शन, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे दोस्तों यहाँ पे ए करेक्ट है या फिर नहीं? तो दोस्तों जितने लोग ए ए कह रहे दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, अलकनंदा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए दोस्तों सवाल यहाँ पर ये उठता है कि अलकनंदा और जब भागीरथी रिवर मिलती है, कौन सी दोस्तों? अलकनंदा और भागीरथी रिवर, तो दोस्तों ये कहाँ पर मिलती है? तो ये मिलती है देवप्रयाग पे, ठीक है। और दोस्तों देवप्रयाग पे जब ये मिल जाती है तब वहां से जो नदी उद्गम होती है उसको हम कहते हैं गंगा नदी। क्या कहते हैं? गंगा नदी, ये आपको याद रखना है। गंगा नदी दोस्तों भारत की सबसे बड़ी नदी है, ठीक है, लार्जेस्ट रिवर है। क्या दोस्तों? लार्जेस्ट रिवर है। और दोस्तों इसकी लेंथ कितनी है? पच्चीस पच्चीस किलोमीटर है। क्या दोस्तों? पच्चीस पच्चीस किलोमीटर। कहां से निकलती दोस्तों? गौमुख से निकलती है, ठीक है, गौमुख गंगोत्री से निकलती है, ये भी आपको याद रखना है, ये आपसे पूछा जा सकता है। दोस्तों बद्रीनाथ की अगर हम बात करें ये है कहां पे दोस्तों? ये उत्तराखंड में। कहां पे दोस्तों? उत्तराखंड में है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन पे, वेरी गुड, यहाँ पे निहारिका, राधिका, सृष्टि। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं, जितने भी मेरे मित्र यहाँ पे सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं उनको दोस्तों अलग अलग प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि testbook लेकर आया है सुपर कोचिंग, जहां पे दोस्तों पंद्रह से भी ज्यादा कोर्सेज, हजार से ज्यादा लाइव क्लासेस, सौ से ज्यादा स्टडी नोट्स आपके रिवीजन के लिए और एक हजार ग्यारह सॉरी एक हजार एक सौ यहाँ पे मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं जो कि आपकी प्रैक्टिस के लिए है, तो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और दोस्तों जो कोर्स दो हजार चार सौ निन्यानवे का था आप उसको ले सकते हैं टू नाइन नाइन में। सिर्फ आपको क्या करना है, कूपन कोड यूज करना है Gaurav M, G A U R A V M, Gaurav M जैसे ही आप इस्तेमाल करोगे यहां पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, आपको सिर्फ क्या करना है, लिंक ओपन करना है और वहां पे apply coupon code Gaurav M करेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, as of May 2020 Om Birla is the speaker of the dash. दोस्तों मई 2020 तक ओम बिरला निम्न में से किस यहाँ पे किसके अध्यक्ष है? सिक्सटीन्थ लोकसभा, फोर्टीन्थ लोकसभा, सेवनटीन्थ लोकसभा या फिर फिफ्टींथ लोकसभा। कौन सी लोकसभा है दोस्तों? सत्रहवीं, सत्रहवीं, सत्रहवीं। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सत्रहवीं। अब देखिए दोस्तों लोकसभा की बात आई है तो लोकसभा जो है दोस्तों वो कौन से अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद इक्यासी में है, ठीक है, इक्यासी में। अगर आपको इसका मेंबर बनना है तो न्यूनतम आयु दोस्तों कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। मैक्सिमम सीट कितनी होती है दोस्तों यहाँ पे? पाँच सौ पचास होती है। पहले पांच सौ बावन हुआ करती थी, अब पांच सौ पचास है, ये याद रखेंगे मैक्सिमम सीट, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। लोकसभा के पहले चुनाव कब हुए थे दोस्तों? उन्नीस सौ बावन में हुए थे, ठीक है। इसके दोस्तों अध्यक्ष कौन होते हैं? स्पीकर होते हैं, स्पीकर, और यहां पर होते हैं डिप्यूटी स्पीकर। कौन दोस्तों? Deputy speaker. अच्छा, स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर कौन से अनुच्छेद में मेंशन है? तो तिरानवे में मेंशन है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा गया सवाल है। पहले स्पीकर कौन थे दोस्तों ये पूछा गया जाता है तो जीवी मावलंकर थे दोस्तों, जीवी मावलंकर, जिनका पूरा नाम था गणेश वासुदेव मावलंकर, ठीक है। अगर हम बात करें अभी करंट में दोस्तों कौन है इसके स्पीकर, तो करंट में इसके स्पीकर हैं ओम बिरला जी। कौन दोस्तों? ओम बिरला जी हैं, जो कि कहां से बिलोंग करते हैं? कोटा से बिलोंग करते हैं, कोटा राजस्थान से, ये भी आपको याद रखना है। देखिए अगर लोकसभा की अगर हम बात करें, इसका टेन्योर कितना होता है? पांच वर्ष का होता है। पांच साल के बाद दोस्तों इसको भंग कर दिया जाता है, इसलिए दोस्तों नया जब सत्र होता है तो उसको हम काउंट करते हैं। तो अभी कौन सा चल रहा है? सत्रहवां चल रहा है, सेवनटीन्थ चल रहा है, जिसमें दोस्तों कितनी महिलाएं हैं? अठहत्तर महिलाएं हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। वेरी गुड निहारिका, मंगेश, सुप्रभा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, Guru Bipin Singh was a dash dancer awarded with Sangeet Natak Akademi award in 1966। Guru Bipin Singh वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित एक डैश नृत्यक थे। मणिपुरी, उड़ीसी, कथकली या फिर कथक? जल्दी से बताइए।
मणिपुरी कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों यहाँ पे मणिपुरी करेक्ट आंसर होगा या फिर नहीं? तो दोस्तों जितने लोग मणिपुरी मणिपुरी कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया? मणिपुरी। अच्छा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे गुरु बिपिन सिंह जी की, इनको फादर ऑफ मणिपुरी डांस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फादर ऑफ मणिपुरी डांस, ये आपको याद रखना है, ये पूछा जाता है, ठीक है। मणिपुरी डांस कहाँ पे परफॉर्म किया जाता है? मणिपुर राज्य में किया जाता है, मणिपुर राज्य। और दोस्तों अगर हम बात करें मणिपुरी डांस से दोस्तों एक सवाल पूछा गया था आपके एग्जाम में, झावेरी सिस्टर, कौन दोस्तों? झावेरी सिस्टर जो है वो मणिपुरी डांस के एक बहुत ही बढ़िया नृत्यांगना है, ये आपको याद रखना है। उड़ीसी डांस दोस्तों अगर हम बात करें तो उड़ीसी डांस कहाँ का है? उड़ीसा का है। और दोस्तों एक फेमस डांसर का नाम याद रखिएगा, माधवी मुडगल जी। कौन दोस्तों? माधवी मुडगल जी का नाम याद रखना है, ठीक है। कथकली की अगर हम बात करें, कथकली कहाँ का है दोस्तों? केरला का है। कहाँ का दोस्तों? केरला का है। कृष्णा नायर जी का नाम याद रखिएगा यहाँ पे, किसका दोस्तों? कृष्णा नायर जी का। कथक कहाँ का है दोस्तों? कथक यूपी का है। और इसमें दोस्तों फेमस डांसर जो है बिरजू महाराज। क्या दोस्तों? बिरजू महाराज, जो कि दोस्तों कौन से घराना से हैं? लखनऊ घराना से हैं। ये आपसे ऑलरेडी पूछा जा चुका है कि बिरजू महाराज कौन से घराना से है, ठीक है। लच्छू महाराज दोस्तों वो भी कथक परफॉर्म करते हैं। सितारा देवी, कौन दोस्तों? सितारा देवी, ठीक है। दमयंत जोशी, कौन दोस्तों? दमयंत जोशी। ये सारे के सारे डांसर जो हैं ये कथक डांस परफॉर्म करते हैं, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड बुशरा, वानी, भानु, तान्या। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन उससे पहले सभी लोग फटाफट क्या करेंगे? शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, what is the sex ratio of Kerala as per census 2011? दोस्तों जनगणना 2011 के अनुसार केरल का लिंगानुपात क्या है? क्या एक हजार चौरासी है, एक हजार चौवालीस है, एक हजार चौबीस और एक हजार चौसठ? कितना है दोस्तों? एक हजार चौबीस कह रहे हैं कुछ लोग, एक हजार चौरासी कह रहे हैं, बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग एक हज़ार चौरासी चौरासी कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, एक हज़ार चौरासी दोस्तों। दोस्तों अगर हम बात करते हैं 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग, ठीक है, सबसे ज़्यादा दोस्तों जनजाति आपसे पूछी जाती है, सबसे बड़ी ट्राइब कौन सी है? उस समय दोस्तों सबसे बड़ी ट्राइब हुआ करती थी भील, लेकिन अभी करंट की अगर हम बात करें, करंट में दोस्तों गोंड हो गई है, लेकिन याद रखिएगा अगर आपको दो हज़ार ग्यारह सेंसस के अकॉर्डिंग पूछेगा तो आपको भील पे टिक लगाना है, ठीक है। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन की अगर मैं बात करता हूँ, किसकी दोस्तों? पॉपुलेशन की बात कर रहा हूँ, पॉपुलेशन डेंसिटी की नहीं बात कर रहा हूँ दोस्तों, पॉपुलेशन की बात कर रहा हूँ। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन मैक्सिमम जो है दोस्तों वो कहाँ की है? यूपी की है। और मिनिमम कहाँ की है दोस्तों? मिनिमम मिनिमम पॉपुलेशन दोस्तों सिक्किम की। किसकी दोस्तों? सिक्किम की है, ये याद रखिएगा। अब देखिए दोस्तों आपसे पूछा जाएगा डेंसिटी, यहाँ पे दोस्तों मैं लिख देता हूँ डेंसिटी पॉपुलेशन की सबसे ज्यादा कहाँ पर है, तो वो दोस्तों कहाँ पर है? बिहार में है। कहाँ पर दोस्तों? बिहार में मैक्सिमम, ठीक है। और मिनिमम कहाँ पे है? मिनिमम मिनिमम अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पे दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश में है, ये भी आपको याद रखना है, पूछा जाता है, ठीक है। चले आगे की तरफ।
हाँ बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, एस बालाचंदर, कौन दोस्तों? S Balachander, a famous musician from India, is known for playing which of the following instruments. दोस्तों भारत के एक प्रसिद्ध संगीतकार एस बालाचंदर को निम्नलिखित में से कौन से वाद्य यंत्र बजाने के लिए जाना जाता है? सितार, वीणा, तबला और घटम। जल्दी से बताइए। घटम कह रहे हैं कई लोग, कई लोग वीणा कह रहे हैं। ओके, कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है। तो दोस्तों जितने लोग वीणा वीणा कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वीणा यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें इनकी तो 1960, सॉरी 63 एज ईयर में इनको दोस्तों हार्ट अटैक आ गया था और फिर ये दोस्तों इनकी मौत हो गई थी। ठीक है, और अगर हम बात करें दोस्तों इनको पद्म भूषण, पद्म भूषण से सम्मानित किए गए हैं। ठीक है दोस्तों, पद्म भूषण कब दिया गया था दोस्तों इनको? 1982 में दिया गया था। ये आपको याद रखना है क्योंकि आपके एग्जाम में इस बार पूछा गया था कि बताइए ये कौन संगीत वादक थे या फिर वाद्ययंत्र बजाने वाले संगीत वो थे, आ, उनको दोस्तों कौन सा पद्म विभूषण मिला, कब मिला पद्म भूषण, ऐसे सवाल पूछे गए थे। ठीक है, सितार की अगर हम बात करें दोस्तों तो रविशंकर जी का नाम याद रखिएगा, फेमस है बहुत दोस्तों, रविशंकर जी का नाम आपको याद रखना है। अगर हम तबला की बात करें दोस्तों, तबला के लिए जाकिर हुसैन जी का नाम याद रखिए। किसका दोस्तों? जाकिर हुसैन जी का नाम याद रखिएगा। घटम के लिए दोस्तों अभी हम लोगों ने कल ही देखा था, वो आपके लिए होमवर्क रहेगा, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। चले आगे की तरफ। वेरी गुड मंगेश, बुशरा, सुप्रभा, अजमत, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, the tenure of the office of the comptroller and auditor general of India is dash. Bharat के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल डैश का है। कितने साल का होता है? छह वर्ष का होता है, अप टू पैंसठ वर्ष, छह वर्ष और पैंसठ वर्ष एज विच इज अर्लियर, या फाइव ईयर्स पैंसठ वर्ष of which which is whichever is earlier. जल्दी बताइए। सी ऑप्शन, सी ऑप्शन तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों छह साल और पैंसठ वर्ष जो भी पहले होगा उसमें दोस्तों उनका रिटायरमेंट हो जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों comptroller and auditor general CAG जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, ये आर्टिकल अनुच्छेद 148 में मेंशन है, 148 से लेकर 151 याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। करंट अभी दोस्तों अगर बात करें कैग कौन है, जीसी मुर्मू जी है। कौन दोस्तों? जीसी मुर्मू जी है, ये भी आपको याद रखना है। देखिए दोस्तों एक होते हैं सीजीए, ठीक है, ये याद रखिए कंट्रोलर जनरल ऑडिटर होते हैं दोस्तों। ये कौन है दोस्तों? अभी हाल ही में बने हैं भारती दास। कौन बनी है दोस्तों? भारती दास बनी है, ये याद रखिएगा। और दोस्तों एक पूछा जाता है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है, एजीआई जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, अनुच्छेद छिहत्तर में मौजूद होते हैं। पहले के के वेणुगोपाल थे, लेकिन उनको दोस्तों रिप्लेस किया है किसने? आर वेंकट रमानी ने किया है। किसने दोस्तों? आर वेंकट रमानी ने किया है। ये आपसे सवाल पूछा जा सकता है। ठीक है, चले अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड, यहाँ पे निहारिका, दृशित, राधिका, राश्री, बहुत बढ़िया, सुप्रभा। आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, who has been appointed as the first women director general of the council of scientific and industrial research, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं सीएसआईआर, इन अगस्त 2022।
दोस्तों अगस्त 2022 में वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद की पहली महिला महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? क्या वो रितु करिधाल हैं, चंद्रिमा शाह हैं, या फिर मंगला मानी हैं, या फिर नालाथंबी कला कला सिल्वी हैं? जल्दी से बताइए। नालाथंबी, नालाथंबी, तो दोस्तों जितने लोग नालाथंबी कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड राधिका, हाँ जी, जितने लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, which of the following is not a folk dance of Rajasthan. आपसे पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य नहीं है? क्या वो तूरा कलांगी, भवई, कलबेलिया या फिर कच्ची घोड़ी? जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सी नहीं है यहाँ पे राजस्थान की folk dance. Option number D कह रहे हैं कच्ची घोड़ी के साथ जा रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे दोस्तों? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जितने लोग यहां पर कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर फोर, फोर उनका गलत होने वाला है। करेक्ट आंसर दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर ए कह रहे हैं उनका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों अगर हम बात करते हैं तूरा कलंगी जो है दोस्तों ये कौन से गाने पे परफॉर्म किया जाता है? फाग सिंगिंग पे किया जाता है, ठीक है, फाग सिंगिंग पे। अब आप लोग को बताना है दोस्तों कि फाग सिंगिंग कौन से राज्य में परफॉर्म की जाती है, ठीक है। बाकी दोस्तों भवई, कलबेलिया और कच्ची घोड़ी जो है दोस्तों ये सारे के सारे आपको राजस्थान में देखने को मिलेंगे। राजस्थान के और अगर हम डांस की बात करें तो चकरी, ठीक है, घूमर, क्या दोस्तों घूमर, ठीक है, गैर, क्या दोस्तों गैर और कठपुतली, ये फेमस डांस है दोस्तों राजस्थान के, ये आपको याद रखना है। घूमर पूछा गया था कि कौन सी ट्राइब परफॉर्म करती है, तो भील ट्राइब करती है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और दोस्तों कलबेलिया की बात करें तो इसको यूनेस्को का दर्जा दिया गया है। कब दिया गया था दोस्तों? 2010 में दिया गया था। और इसी को हम लोग स्नेक डांस कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? स्नेक डांस कहते हैं, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलें आगे। वेरी गुड राधिका, राजश्री, निहारिका, पार्ले जी, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Very good captain Jack Sparrow. अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, nails consist of modified dash cells. दोस्तों आप पूछा गया नाखून में संशोधित डैश कोशिका होती है, कौन सी होती है? एपिथेलियल, एपिडर्मल, हाइपोडर्मल और डर्मल। जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सी होती है। यहां पे कह रहे सर एपिडर्मल होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग एपिडर्मल एपिडर्मल कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? एपिडर्मल हो जाएगा। एपिथेलियल कहाँ पे होता है दोस्तों? ये दोस्तों जो ब्लड जहां से सर्कुलेट होती है, सेल के जो ऊपर वाला पार्ट होता है वो एपिथेलियल होता है, ठीक है। सेल का आउटर मोस्ट पार्ट जो होता है जहां से ब्लड फ्लो होती है वो होता है एपिथेलियल, ठीक है। चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए दोस्तों ये रहा, who was the recipient of Nobel Prize for literature in 2021? 2021 में साहित्य के नोबेल पुरस्कार के प्राप्तकर्ता कौन थे? बॉब देलान या फिर अब्दुल्ला रज़ीक गुरनाहा या पीटर हैनके या फिर लुइस गुलेक? जल्दी से बताइए।
यहां पर ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं, ओके, कुछ लोग ऑप्शन नंबर डी कह रहे हैं, तो दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर कह रहे हैं सर बी बी बी, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अब्दुल्ला रजक गुरना यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे। अच्छा दोस्तों, अगर हम बात करते हैं नोबेल प्राइज की, किसकी दोस्तों नोबेल प्राइज की बात करते हैं, ये दोस्तों किसके नाम पर है? अल्फ्रेड नोबेल जी के नाम पर है। किसके दोस्तों? Alfred Nobel. अल्फ्रेड नोबेल दोस्तों कौन थे? स्विस केमिस्ट थे, ठीक है, स्विट्जरलैंड के थे ये स्विस केमिस्ट, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इन्होंने डायनामाइट की खोज की थी। किसकी दोस्तों? डायनामाइट की खोज की थी, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों अगर हम बात करें इसको दोस्तों अठारह सौ पंचानवे में दोस्तों फॉर्म कर दिया गया था, फाउंड कर दिया गया था, लेकिन देना कब से स्टार्ट हुआ था? 1901 से, ये इसलिए याद रखेंगे। कहां पर दिया जाता है दोस्तों? तो ये स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड में दिया जाता है क्या? जल्दी से बताइए फटाफट से, या फिर स्वीडन में दिया जाता है? जल्दी से सभी लोग बताएंगे, स्वीडन में। और कहां पर दिया जाता है दोस्तों? जल्दी से बताइए, स्वीडन और कहां पे दिया जाता है? ठीक है, हाँ, एर्नी एनॉक्स को दिया गया 2022 में, बहुत बढ़िया, ठीक है, हाँ नॉर्वे, वेरी गुड वानी। यहाँ पे दोस्तों स्वीडन एंड नॉर्वे, क्या दोस्तों स्वीडन और नॉर्वे याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों कितने फील्ड में दिया जाता है ये पूछा जाता है, तो सिक्स फील्ड में दिया जाता है। कितने दोस्तों? छह फील्ड में दिया जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। दोस्तों सीवी रमन जी को दोस्तों दिया गया था, ठीक है, फिजिक्स के लिए दिया गया था 1930 में। भारत में सबसे पहले दोस्तों दिया गया था रविंद्रनाथ टैगोर जी को। किसको दोस्तों? रविंद्रनाथ टैगोर जी को दिया गया था। कब दिया गया था? 1913 में, ये आपको याद रखना है। कैलाश सत्यार्थी जी को दिया गया था। किसको दोस्तों? कैलाश सत्यार्थी जी को दिया गया था, ये भी आपको याद रखेंगे। कब दिया गया था कैलाश सत्यार्थी जी को? सॉरी 2014 में दिया गया था, ये भी आपको याद रखेंगे। रुडयार्ड किपलिंग को दिया गया है। किसको दोस्तों? रुडयार्ड किपलिंग को। अब आप लोग सब लोग कमेंट करके बताएंगे रुडयार्ड किपलिंग को किस वर्ष में दिया गया था नोबेल पुरस्कार, ठीक है। आगे बढ़े, वेरी गुड अनिकेत, सृष्टि, मंगेश, तान्या, हाँ मलाला जी को भी दिया गया था। निहारिका बिल्कुल सही बता रहे हैं 2014 में ही। अगला क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों ये रहा दोस्तों, who was awarded the 2018 Padma Bhushan award in the field of art music. दोस्तों यहां पर पूछा गया है कला संगीत के क्षेत्र में किसे 2018 पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ऐसे सवाल दोस्तों आपके एग्जाम में पूछे गए सीजीएल में। अनुराधा पौडवाल, आर सत्य नारायण, शारदा सिन्हा और इब्राहिम सुल्तान। किसको दिया गया है? शारदा सिन्हा कह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों शारदा सिन्हा। अब दोस्तों अगर हम पद्मा अवार्ड्स की बात करते हैं, ठीक है, पद्मा अवार्ड्स, ठीक है, पद्मा अवार्ड्स में सबसे हाईएस्ट जो होता है, पद्मा अवार्ड्स में सबसे हाईएस्ट बात कर रहे हैं तो वो होता है पद्म विभूषण, फिर होता है पद्म भूषण और फिर होता है पद्मश्री, ठीक है। दोस्तों अगर हम बात करें ये कब दिए जाते हैं? हर साल 26 जनवरी को दिए जाते हैं। राष्ट्रपति कौन देते हैं दोस्तों? प्रेसिडेंट देते हैं, ठीक है। 2021 में, 2021 में 119 लोगों को दिया गया था। कितने दोस्तों? 119 लोगों को। 2022 में दोस्तों 128 लोगों को दिया गया था, ठीक है। पद्म विभूषण 4 लोगों को दिया गया था, पद्म सॉरी पद्म भूषण 17 लोगों को दिया गया था और दोस्तों यहाँ पर 7 और 117, सॉरी 7 और 117, तो दोस्तों 117, 7, 124 और 128, काउंट करेंगे 128 निकल कर आ जाएगा। ये डेटा को याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों पद्मश्री अवार्डी चितनी sorry Chitani Ramchandra Hegde is known for his contribution to which of the following dance form in India. दोस्तों पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित चितनी राम आ, रामचंद्र हेगड़े भारत में निम्नलिखित में से किस नृत्य रूप से आ, उनको योगदान के लिए जाना जाता है? आ, सतरिया, कुचिपुड़ी, यक्षगान और कथकली। जल्दी से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए सी ऑप्शन, कुछ लोग कह रहे सर नो आइडिया, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग सी सी कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा। यक्षगान, ये आपको याद रखना है। यक्षगान कहाँ पे परफॉर्म किया जाता है दोस्तों, जल्दी से बताइए। आंध्र प्रदेश में करते हैं, तमिलनाडु में करते हैं, कर्नाटक में करते हैं या फिर केरल में करते हैं? जल्दी से बताइए कहाँ पे किया जाता है। इसी को हम लोग नेचर डांस भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? नेचर डांस भी कहते हैं। और ये दोस्तों फोक डांस है या क्लासिकल? तो ये फोक डांस है, क्लासिकल डांस नहीं है। बहुत बढ़िया दोस्तों, जितने लोग कर्नाटका कह रहे हैं ना, कर्नाटका उनका करेक्ट आंसर होगा, बाकी लोगों का गलत आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलें आगे। Very good Bright, Aniket, Maqbool, captain Jack Sparrow, बहुत बढ़िया सृष्टि, शेख अली, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन दोस्तों, which violinist was conferred Pandit Bhimsen Joshi life time achievement award for 2021? दोस्तों किस वायलिन वादक को वर्ष 2021 के Pandit Bhimsen Joshi life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? क्या वो लालगुड़ी विजयलक्ष्मी, नंदिनी मुथुस्वामी, एन राजम और ज्योत्सना श्रीकांत, किसको दिया गया था? Very good Niharika, Bushra, Mangesh, Himesh, Bright, okay. N Rajam, N Rajam जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, एन राजम यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते दोस्तों, लेकिन फटाफट से एक बार क्या करेंगे, शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, सोडियम क्लोरेट, क्या दोस्तों sodium chlorate is an example of a dash. दोस्तों सोडियम क्लोरेट जो है वो किसका एक उदाहरण है? इंसेक्टिसाइड, हर्बिसाइड, फंगीसाइड या फिर रोडेंटिसाइड, किसका एग्जाम्पल है दोस्तों? सी कह रहे हैं यहाँ पे, ओके। राजश्री कह रहे हैं सर सी होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर अभी तक किसी का भी सही नहीं आया, किसी का भी नहीं है सही अभी तक। ड्रीमर ए नहीं होगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा बी ऑप्शन, हर्बिसाइड। क्या दोस्तों हर्बिसाइड का एग्जाम्पल है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों आप लोगों के एग्जाम में क्या क्या पूछा गया था? एक दिन दोस्तों स्लैक्ड लाइम पूछा गया था। क्या दोस्तों स्लैक्ड लाइम पूछा गया था। स्लैक्ड लाइम का एग्जाम्पल क्या, सॉरी फॉर्मूला क्या दोस्तों, सी ए सी ओ थ्री है क्या दोस्तों, जल्दी से बताइए, या फिर C A O H whole twice है? फटाफट से सभी लोग बताएंगे, ठीक है। फिर एक दिन दोस्तों आप लोगों से पूछ लिया गया था यहाँ पे बोरेक्स का फॉर्मूला, किसका दोस्तों बोरेक्स का फॉर्मूला पूछा गया था, N A two B four O seven dot ten H two O, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये सवाल पूछा जा चुका है। आगे बढ़े, वेरी गुड, यहाँ पे पपाई पॉल, ओके चलिए आगे बढ़े। हाँ यहाँ पे सी ए ओ क्विकलाइम, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। वेरी गुड मंगेश। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, jugalbandi, a competitive and playful recital between dancer and tabla player is found in which dance form. दोस्तों नृत्यक और तबला वादक के बीच जुगलबंदी किस नृत्य रूप में पाई जाती है? क्या वो भरतनाट्यम, कथक, सतरिया और उड़ीसी? कौन से डांस में पाई जाती है दोस्तों जुगलबंदी? यहाँ पे कह रहे सर कथक होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग कथक कथक कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? यहाँ पे कथक हो जाएगा। आपने देखा होगा कई बार तबला वादक क्या करता है, तबला जल्दी जल्दी तेजी से बजाता है, तो फिर कथक क्या करता है, जो उसके घुंघरू पहन के रखे होते हैं फिर वो और तेजी से डांस करके दिखाता है, उसको हम लोग कहते हैं जुगलबंदी। कॉम्पिटिशन होता है उनके बीच में, है ना। और दोस्तों भरतनाट्यम कहाँ का ये? भरतनाट्यम तमिलनाडु, ठीक है। और भरतनाट्यम के लिए दोस्तों सवाल बार बार पूछा गया है रुक्मणी देवी अरुंदले पे। किस पे दोस्तों? रुक्मणी देवी अरुंदले, ठीक है, इनका नाम याद रखिएगा। यामिनी कृष्णमूर्ति, क्या दोस्तों? यामिनी कृष्णमूर्ति, ठीक है, यामिनी कृष्णमूर्ति। लीला सैमसन, क्या दोस्तों? लीला सैमसन पे भी पूछा जा चुका है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। सतरिया कहाँ का है दोस्तों? सतरिया असम का है। कहाँ का दोस्तों? असम का है। और उड़ीसी उड़ीसा का है, ठीक है। चलें आगे, वेरी गुड, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। गैलेक्सी बहुत बढ़िया, निहारिका, मंगेश बहुत बढ़िया, भानु। अगला क्वेश्चन दोस्तों, the centre for cultural resource and training CCRT was set up in dash as an autonomous organisation by the government of India. दोस्तों सांस्कृतिक संस्थान और प्रशिक्षण केंद्र सीसीआरटी भारत सरकार द्वारा एक स्वायत्त संगठन के रूप में डैश में स्थापित किया गया था। 1999, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्यासी या फिर 89, जल्दी से बताइए किसमें किया गया था। दृशित कह रहे सर 69 होना चाहिए, सुप्रभा कह रहे सर 69 होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं सर अलग ही होगा आंसर। तो दोस्तों जितने लोग 79 कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, 1979। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे दोस्तों? हेडक्वार्टर हेडक्वार्टर दोस्तों न्यू दिल्ली में। कहाँ पे दोस्तों? न्यू दिल्ली में है, ये याद रखेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए अगला सवाल दोस्तों। दोस्तों which river originates from Rakshastal lake, किस नदी का उद्गम जो है रक्षताल से होता है? पंबा, सतलज, नीला और कावेरी। किसका होता है दोस्तों? यहाँ पे कह रहे सर सतलज होना चाहिए, ओके। तो दोस्तों जितने लोग सतलज सतलज कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या होगा दोस्तों? सतलज हो जाएगा। दोस्तों सत, ये जो सतलज है, रक्षताल कहाँ पर है? शिपकिला पास के पास है। कहाँ पे दोस्तों? शिपकिला पास। और शिपकिला पास कहाँ पे है? शिपकिला दर्रा, ये हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पे दोस्तों? हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में और कौन से दर्रे हैं दोस्तों? रोहतांग दर्रा भी है। क्या दोस्तों? रोहतांग दर्रा भी है, बारालच्छा दर्रा भी है। कौन से दोस्तों? बारालच्छा पास, ठीक है, ये आपको याद रखना, ये पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़े। अच्छा दोस्तों सतलज का ऋग्वेद में क्या नाम दिया गया है, किस नाम से जानी गई है? सुतुद्री। पुराना नाम दोस्तों सुतुद्री है, ये याद रखेंगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, the prominent person Pandit Gopal Mishra is related to which music gharana. प्रसिद्ध व्यक्ति पंडित गोपाल मिश्रा का संबंध किस संगीत घराने से है? क्या वो बनारस घराना है, ग्वालियर घराना है, पटियाला घराना है या फिर किराना घराना है? जल्दी से बताइए, फटाफट से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे कह सर होना चाहिए बनारस घराना, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग ए कह रहे हैं, सूर्या जी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों यहाँ पे बनारस घराना करेक्ट आंसर होगा, ग्वालियर घराना नहीं होगा दोस्तों। ग्वालियर घराना ओल्डेस्ट घराना है, ये याद रखिएगा। क्या दोस्तों? ओल्डेस्ट घराना है, ये याद रखेंगे। और दोस्तों यहाँ पर हमने ये भी बात की थी कि बिरजू महाराज जी कौन से घराने से है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लखनऊ घराने से हैं। किससे दोस्तों? लखनऊ घराने से हैं, ठीक है। अब आपको दोस्तों बताना है गिरजा देवी, ये होमवर्क लिख लीजिए दोस्तों, गिरजा देवी जो है वो कौन से घराने से है, ठीक है। गिरजा देवी जो है वो कौन से घराना से है, ये आपको बताना है। होमवर्क नोट डाउन कर लीजिए दोस्तों, कमेंट में बताएंगे, कमेंट बॉक्स में, ठीक है। आगे बढ़े, वेरी गुड शेख अली, भानु, मंगेश। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, हुज वर्क is Ritu Samhar. दोस्तों ऋतु संहार किसका, आ, किसके द्वारा लिखा गया है? क्या वो कालिदास जी के द्वारा, तुलसीदास जी के द्वारा, जयदेव जी के द्वारा या फिर सूरदास जी के द्वारा लिखा गया है? फटाफट बताइए। तो यहाँ पे कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर ए ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन हो जाएगा, कालिदास जी। अच्छा दोस्तों, रामचरितमानस किसके द्वारा लिखा गया? तुलसीदास जी के द्वारा है क्या दोस्तों? रामचरितमानस ये पूछा जाता है, रामचरितमानस, ठीक है दोस्तों। रामायण, रामायण किसके द्वारा है दोस्तों? रामायण, तो रामायण क्या है दोस्तों? ये वाल्मीकि जी के द्वारा है। और दोस्तों महाभारत किसके द्वारा है? महाभारत, महाभारत क्या वेद व्यास जी के द्वारा है, ठीक है। अष्टाध्यायी क्या दोस्तों? अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी किसके द्वारा है दोस्तों? अष्टाध्यायी, तो अष्टाध्यायी क्या दोस्तों पाणिनि जी के द्वारा है, ठीक है। फिर दोस्तों आपसे पूछा जाता है मुद्र राक्षा, क्या दोस्तों मुद्र राक्षा किसके द्वारा है दोस्तों? तो विशाखा दत्त के द्वारा है। किसके द्वारा दोस्तों? विशाखा दत्त के द्वारा है, ठीक है। हर्षचरिता कौन सी दोस्तों? हर्षचरिता, हर्षचरिता और कदम्बरी कौन सी दोस्तों? कदम्बरी, कदम्बरी किसके द्वारा है दोस्तों? यह है बाणभट्ट जी के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? बाणभट्ट जी के द्वारा है। और दोस्तों सूरदास जी के द्वारा क्या था? सुरसागर, क्या दोस्तों? सुरसागर था, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलें आगे। Very good Vani, Yogesh, Srishti, Christopher, captain Jack Sparrow, Tanya, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, हाँ पंचतंत्र विष्णु शर्मा जी के द्वारा है। अगला question, Jat Jatin is a folk dance of Bihar, it is perform mainly by dash. Jat Jatin Bihar का लोक नृत्य है, यह मुख्य रूप से डैश द्वारा किया जाता है। मेल्स, फीमेल्स, कपल्स या इनमें से कोई भी नहीं। किसके द्वारा किया जाता है दोस्तों? Very good Angad, Niharika, Christopher, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों?
तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं sir option number C C C, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया। यहाँ क्या होगा, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों आप लोगों से क्या पूछा गया था, सरहुल, सरहुल कहाँ का है दोस्तों, ये पूछा गया था। फटाफट से बताइए दोस्तों सरहुल कहाँ का है। ठीक है, जाट जटिन बिहार का है, सरहुल कहाँ का है ये आपको बताना है। वेरी गुड, यहाँ पे निहारिका ने सबसे पहले आंसर दिया है, वेरी गुड। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर जितने लोग कह रहे हैं सर झारखंड, झारखंड, उनका करेक्ट आंसर होगा क्या दोस्तों, झारखंड जो है झारखंड में देखा जाता है सरहुल। ठीक है दोस्तों, आप लोगों से और क्या पूछा गया था, और आप लोगों से दोस्तों जैसे लूर डांस, लूर डांस कहाँ का है दोस्तों, हरियाणा का है। कहाँ का दोस्तों, हरियाणा का है, ये आपको याद रखना है। कलबेलिया, कलबेलिया डांस कहाँ का है, कलबेलिया, तो कलबेलिया कहाँ का है दोस्तों, राजस्थान का है। कहाँ का दोस्तों, राजस्थान का है। ठीक है, राउफ, राउफ कहाँ का है दोस्तों, राउफ जो है जम्मू कश्मीर का है। ठीक है, फुगड़ी, फुगड़ी कहाँ का है दोस्तों, फुगड़ी, फुगड़ी है दोस्तों गोवा का। कहाँ का दोस्तों, गोवा का है। जवारा, क्या दोस्तों जवारा और मटकी, क्या दोस्तों मटकी और कर्मा, कर्मा डांस कहाँ का है दोस्तों, एमपी का है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, कुछ फेमस डांस है जो बार बार पूछे जाते हैं। आगे बढ़े, वेरी गुड दोस्तों, यहाँ पर अभी हम 102 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। बहुत बढ़िया, नेशनलिज्म, मकबूल, भानु, बुशरा जी, बहुत बढ़िया। अगला question, which is the main temple of Ellora. दोस्तों एलोरा का प्रमुख मंदिर कौन सा है? क्या वो वृद्धीश्वर है, कैलाश टेम्पल है, दुर्गा टेम्पल है, या फिर दोस्तों पार्श्वनाथ टेम्पल है? कौन सा होगा दोस्तों? सभी लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके। तो दोस्तों जितने लोग यहां पर कह रहे हैं sir B option, B option, उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलें आगे, बहुत बढ़िया, यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा कैलाश टेम्पल। अच्छा दोस्तों एलोरा जो है दोस्तों, अगर आपको पूछा जाएगा कि अजंता की गुफाएं, एलोरा की गुफाएं और एलिफेंटा की गुफाएं, ये आपको कहां पर देखने को मिलेंगी? तो ये आपको देखने को मिलेंगी दोस्तों कहां पर, महाराष्ट्र में। ठीक है, बारबरा की गुफाएं कहां पर देखने को मिलेंगी? बारबरा की गुफाएं, तो दोस्तों बारबरा की गुफाएं देखने को मिलेंगी बिहार में। भीमबेटका, क्या दोस्तों भीमबेटका की गुफाएं कहां पे देखने को मिलेंगी? तो ये आपको मिलेगी एमपी में। कहां पे दोस्तों? एमपी में, ये याद रखेंगे। ठीक है, चलें आगे। Very good Tanya, Bright, Maqbool, Vani, Srishti साहब, बहुत बढ़िया, मनोज वेरी गुड। अगला क्वेश्चन दोस्तों, who among the following did Babur defeat in the year 1528 at Chanderi. Chanderi में बाबर ने वर्ष 1528 में निम्नलिखित में से किसे हराया था? मोहम्मद लोधी को, इब्राहिम लोधी को, बप्पा रावल को और मेदिनी राय को। किसको हराया था दोस्तों? यहां पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे दोस्तों यहाँ पे? तो दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर डी डी कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए दोस्तों बाबर की अगर हम बात करते हैं, बाबर ने, बाबर की अगर हम बात करें, ये फादर साइड से किसको बिलोंग करता था दोस्तों? फादर साइड से तैमूर को बिलोंग करता था। किसको दोस्तों? तैमूर को बिलोंग करता था। और मदर साइड से दोस्तों किसको बिलोंग करता था? चंगेज खान को। किसको दोस्तों? चंगेज खान को बिलोंग करता था। ठीक है, ये याद रखिएगा। बाबर को दोस्तों किस नाम से जाना जाता था? कलंदर के नाम से, मस्त कलंदर के नाम से जानते थे क्या दोस्तों? जल्दी से बताइए। ठीक है, फिर बाबर ने दोस्तों कब इस पंद्रह में मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। किसकी दोस्तों? 1526 में मुगल साम्राज्य। और भैया ये लड़ाई में बड़ा तेज था, 1526, 1527 में लड़ाई किया, 1528 में लड़ाई किया, 1529 में लड़ाई किया। बस करो सर, कोई बात नहीं, उसने खुद ही बस कर दिया। 1530 में उसकी मृत्यु हो गई, ठीक है। 26 में पहली फर्स्ट फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था दोस्तों, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, जो कि दोस्तों बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में हुआ था। और जीत किसकी हुई थी? बाबर की हुई थी। वैसे तो सारे ही बाबर जीता था, ठीक है। 1527 में कौन सी युद्ध हुई थी दोस्तों, जल्दी से बताइए। खनवा का युद्ध। कौन सा दोस्तों? खनवा का युद्ध हुआ था, ये याद रखिएगा। 1528 में कौन सी हुई थी दोस्तों? चंदेरी की युद्ध। कौन सी दोस्तों? चंदेरी की युद्ध हुई थी, जो आपसे सवाल पूछा गया है। और 1529 में दोस्तों घाघरा का युद्ध हुआ था, ठीक है, जिसमें मोहम्मद महमूद लोधी जीता था, सॉरी मोहम्मद लोधी को हराया था, ठीक है, याद रखिए घाघरा का युद्ध, ठीक है। आगे बढ़े, very good Tanya, Kamlesh, Suprabha, Christopher. अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। अच्छा दोस्तों, हल्दी घाटी का, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? हल्दी घाटी का पूछा जा सकता है, तो हल्दी घाटी का बताइए फटाफट से। हल्दी घाटी का 1576 में हुआ था, यस और नो, ठीक है, फटाफट से बताइए। अच्छा फर्स्ट बैटल कब हुआ था दोस्तों? 1500, फर्स्ट बैटल पानीपत का 1526 में। दूसरा कब हुआ था? 1556 में हुआ था, सेकंड बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है। और तीसरा कब हुआ था? 1761 में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। वेरी गुड, यहाँ पे Rajshri, Kamlesh, Maqbool, Tanya, Chandra, Chandra, okay, Rahul, very good. अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, which of the following combination of kingdoms was engaged in tripartite struggle. निम्नलिखित में से राज्यों का कौन सा संयोजन त्रिपक्षीय संघर्ष में लगा हुआ था? चोला राष्ट्रकूटा पाला, पाला पल्लवा राष्ट्रकूटा, राष्ट्रकूटा पाला गुर्जरा प्रतिहारा और पाला चोला गुर्जर प्रतिहारा। करेक्ट आंसर क्या होगा यहां पे? कह सर ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। देखिए दोस्तों, हमने बात की थी राष्ट्रकूटा डायनेस्टी जो है उसके फाउंडर कौन थे दोस्तों? राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के दंती दुर्गा, ये सवाल पूछा जा चुका है, ठीक है। और दोस्तों अगर हम बात करें पाला डायनेस्टी का फाउंडर कौन था? गोपाला, ठीक है। और दोस्तों अगर हम बात करें गुर्जर प्रतिहारा के, दोस्तों जल्दी से बताइए गुर्जर प्रतिहारा का आप बताएंगे फटाफट से। Yes very good Srishti, Rahul, Suprabha, Niharika, Bhanu, ठीक है। चलें आगे, अगले क्वेश्चन पढ़ते दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, which state has the highest length of national highway as per the data of 2017। दोस्तों 2017 के आंकड़ों के हिसाब से या अनुसार किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई सबसे अधिक है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र। फटाफट से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर यूपी होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे यूपी करेक्ट होगा या फिर नहीं? तो दोस्तों जितने लोग यूपी यूपी कह रहे हैं उनका गलत आंसर है दोस्तों। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा महाराष्ट्र। क्या होगा दोस्तों? महाराष्ट्र करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, महाराष्ट्र करेक्ट आंसर होगा। अच्छा दोस्तों सबसे बड़ी दोस्तों नेशनल हाईवे कौन सी है? एन एच फोर्टी फोर है। कौन सी दोस्तों? एन एच फोर्टी फोर है। पहले एन एच सेवन हुआ करती थी, अभी कौन है? एन एच फोर्टी फोर है, ये याद रखिएगा। सबसे छोटी कौन सी दोस्तों? एन एच फोर्टी सेवन है क्या दोस्तों? यस और नो। अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नो है तो फिर आप बताएंगे।
वेरी गुड, यहाँ पे तान्या, क्रिस्टोफर, सुप्रभा, ब्राइट, अच्छा एन एच फोर्टी सेवन सभी ने लिख दिया है। अगले क्वेश्चन पढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, who was nominated against the Draupadi Murmu during the presidential election 2022? Current का क्वेश्चन आ गया। राष्ट्रपति चुनाव 2022 के दौरान द्रौपदी मुर्मू के खिलाफ किसे नामांकित किया गया था? क्या वो शरद पवार थे, यशवंत सिन्हा थे, चिदम्बरम जी थे, ममता बनर्जी या फिर मीरा कुमार? कौन थे दोस्तों? यशवंत सिन्हा, यशवंत सिन्हा 100%। तो दोस्तों बिल्कुल 100% यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा यशवंत सिन्हा जी। अच्छा दोस्तों, द्रौपदी मुर्मू क्या बनी? प्रेसिडेंट बनी। क्या बनी? राष्ट्रपति बनी। और राष्ट्रपति दोस्तों कौन से अनुच्छेद में मौजूद रहते हैं? अनुच्छेद बावन में रहते हैं। ठीक है, कौन से नंबर की बनी है दोस्तों? पंद्रहवें नंबर की बनी। कौन सी महिला है दोस्तों? ये सेकंड फीमेल है। ठीक है, कौन सी ट्राइबल वुमेन है? तो फर्स्ट ट्राइबल वुमेन है। ठीक है, कौन से ट्राइब को बिलोंग करती है दोस्तों? संथल ट्राइब को बिलोंग करती है, ये पूछा गया था SSC CGL टीयर 1 में। दोस्तों कौन से राज्य को बिलोंग करती है ये पूछा नहीं गया था, लेकिन पूछा जा सकता है। मयूरभंज जिले से, कहां दोस्तों? मयूरभंज जिला उड़ीसा, कहां? उड़ीसा को बिलोंग करती थी, ये आपको याद रखना है, ये पूछा जा सकता है। ठीक है, चले आगे की तरफ। वेरी गुड शेख अली, आकिब, निहारिका, मंगेश, राहुल, हाँ जगदीप धनखड़ वाइस प्रेसिडेंट है, बिल्कुल सही बात है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों यहां पर हम लोग 128 लोग लाइव है, लेकिन लाइक इतने कम क्यों? फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला सवाल आपके लिए दोस्तों, which state in India was the first to introduce the mid day meal scheme for school children? Bharat के किस राज्य में स्कूली बच्चों के लिए मध्य या भोजन योजना शुरू की गई थी? तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात और केरला। कहां पे की गई थी दोस्तों? यहां पे कह रहे सर तमिलनाडु होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पे तमिलनाडु तमिलनाडु कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, आगे बढ़े, वेरी गुड। अच्छा दोस्तों पूछा जाएगा कि कब इंट्रोड्यूस किया गया था, किस वर्ष में इंट्रोड्यूस किया गया था? तो दोस्तों इसको इंट्रोड्यूस किया गया था 1956 में। कब दोस्तों? 1956 में किया गया था, ये भी आपको याद रखना है, तमिलनाडु में। चलें आगे, और उस समय के चीफ मिनिस्टर कौन थे दोस्तों? के कामराज थे दोस्तों। कौन थे दोस्तों उस समय के चीफ मिनिस्टर? के कामराज ने किया था। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, which of the following museum has been widely hailed as the finest specimen of Indo British architecture in India and called the Taj of the Raj? दोस्तों निम्नलिखित में से किस संग्रहालय को भारत में इंडो ब्रिटिश वास्तुकला के बेहतरीन नमूने के रूप में व्यापक रूप से प्रतिष्ठित किया गया है, जिसे ताज ऑफ द राज कहा जाता है? National museum New Delhi, Napier museum Thiruvananthapuram, Salar Jung museum Hyderabad और विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कोलकाता। यहां पे कई लोग कह रहे हैं सर हैदराबाद होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों?
तो दोस्तों जितने लोग कोलकाता कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा हैदराबाद, यहाँ पर नहीं होगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? यहाँ पर कोलकाता हो जाएगा। चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया। यहाँ पर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर फोर। दोस्तों जॉर्ज पंचम आए थे, ठीक है, जॉर्ज पंचम को याद, ये भी याद रखिएगा। और दोस्तों ये भी याद रखिएगा, इसको बनवाना कब स्टार्ट हुआ था? 1906 से स्टार्ट हुआ था और 1921 में इसको पूरा किया गया था। कहाँ पर है दोस्तों? कोलकाता। कोलकाता को दोस्तों किस नाम से जाना जाता है जल्दी से बताइए? सिटी ऑफ जॉय के नाम से। किस नाम से दोस्तों? सिटी ऑफ जॉय के नाम से जानते हैं, जो कि पश्चिम बंगाल की कैपिटल है। ठीक है, चलें आगे। वेरी गुड, यहाँ पर आके कैप्टन जैक स्पैरो, पार्ले जी। ओके, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा, what is the main activity of ribosome? दोस्तों राइबोसोम का प्रमुख कार्य क्या होता है? Protein synthesis, regulation of cells activity, regulation of cell division और power house of the cell. क्या होता है दोस्तों? यहां पर ऑप्शन नंबर वन के साथ जा रहे हैं। ओके, तो दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर वन वन कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? Option number one correct answer होगा। अब देखिए दोस्तों, राइबोसोम कहाँ पे मौजूद होता है? सेल में मौजूद होता है। सेल की खोज किसने की थी दोस्तों? रॉबर्ट हुक ने की थी। किसने दोस्तों? रॉबर्ट हुक ने की थी। कब किया था दोस्तों? सोलह सौ पैंसठ में किया था। ठीक है, याद रखिएगा। दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पे न्यूक्लियस, सेल के अंदर न्यूक्लियस जो होता है उसकी खोज किसने की थी? तो उसकी खोज की थी रॉबर्ट ब्राउन ने। किसने दोस्तों? रॉबर्ट ब्राउन ने। कंफ्यूज मत होइएगा, ये रॉबर्ट ब्राउन है, ये रॉबर्ट हुक है। ठीक है, अगर हम बात करें सेल में ही दोस्तों होता है माइटोकॉन्ड्रिया। क्या दोस्तों? माइटोकॉन्ड्रिया होता है और माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है? Power house of the cell कहते हैं। ठीक है दोस्तों, इसी के अंदर आपको मिलेगा लाइसोसोम। क्या दोस्तों? लाइसोसोम मिलेगा और लाइसोसोम को क्या कहा जाता है? सुसाइडल बैग कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? सुसाइडल बैग कहते हैं। और राइबोसोम को क्या कहते हैं हम लोग? प्रोटीन फैक्ट्री। क्या कहते हैं दोस्तों राइबोसोम को? प्रोटीन, क्योंकि दोस्तों ये प्रोटीन बनाता है इसलिए इसको कहा जाता है प्रोटीन फैक्ट्री, ये याद रखिएगा। और दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछा गया था जो पादप, क्या दोस्तों प्लांट सेल होते हैं वो किसके बने होते हैं? सेल वॉल जो होता है उसका किसका बना होता है? सेलुलोज का बना होता है। किसका दोस्तों? प्लांट सेल वॉल जो होते हैं दोस्तों वो किसके बने होते हैं? सेलुलोज और पैक्टिन के बने होते हैं, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पे स्वाति, सृष्टि, तान्या, राहुल, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए, the famous Kailash Nathar temple is built during the reign of which Pallava king? दोस्तों प्रसिद्ध कैलाश नाथर मंदिर किस पल्लव राजा के शासनकाल के दौरान बनाया गया था? क्या वो परमेश्वरम है या फिर दोस्तों महेंद्र वर्मन है, सिम्हा विष्णु है और नरसिम्हा वर्मन टू है? जल्दी से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं। ओके, तो दोस्तों जितने लोग ऑप्शन नंबर डी डी कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चले आगे, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी होगा या वन होगा? फटाफट से बताइए। डी हो जाएगा, नरसिम्हा वर्मन टू। ठीक है, very good captain Bushra, Mangesh, Niharika, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, Wangala, Wangala is the most famous festival of which, sorry of the Garo tribe of. दोस्तों वांगला डैश की गारो जनजाति का सबसे प्रसिद्ध त्योहार है। कर्नाटका, मेघालय, उत्तराखंड और तमिलनाडु। कहाँ का है दोस्तों? यहाँ पे कह रहे सर मेघालय होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग मेघालय मेघालय कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलें आगे की तरफ, बहुत बढ़िया। अब देखिए दोस्तों एक सवाल यहाँ पर ये आता है दोस्तों कि मेघालय की कैपिटल, तो ये तो सबको पता है, ये सवाल नहीं आता है। ठीक है, सवाल ये आता है कि दोस्तों चेरी ब्लॉसम जो फेस्टिवल है वो कहाँ पे सेलिब्रेट होता है? तो चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल जो है दोस्तों वो सेलिब्रेट होता है मेघालय में। कहाँ पे दोस्तों? मेघालय में। मेघालय में अगर हम बात करें दोस्तों एक मौसिनरम जगह है, मौसिनरम, जहाँ पे दोस्तों भारत अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। कितनी होती है दोस्तों? बारह सौ एम एम होती है, ये भी आपको याद रखना है। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं मेघालय में कौन कौन से राष्ट्रीय उद्यान हैं, तो नोकरेक नेशनल पार्क है, क्या उससे दोस्तों नोकरेक नेशनल पार्क है, और बालपक्रम, क्या दोस्तों बालपक्रम है, ये भी आपको याद रखना है। और कौन सा त्योहार मनाया जाता है यहाँ पे दोस्तों? नोमक्रैम, क्या दोस्तों नोमक्रैम यहाँ पे दोस्तों एक त्योहार मनाया जाता है। यहाँ पे दोस्तों आपको जनजाति मिलेगी गारो, जैंतिया और खासी। क्या दोस्तों गारो, जैंतिया, खासी, ये दोस्तों यहाँ की ट्राइब है और इन्हीं के नाम पर दोस्तों पहाड़ियों के नाम भी हैं, याद रहे गारो, जैंतिया, खासी। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे बढ़े। इतने सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं दोस्तों एक क्वेश्चन से। आगे बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों यहां पर पूछा जा रहा है, ये तो हो चुका है ना, हाँ, a shot at history my obsessive journey to Olympic gold is the autobiography of which Indian shooter. दोस्तों a shot at history my obsessive journey to Olympic gold किस भारतीय निशानेबाज की आत्मकथा है? बहुत ही सिंपल सा सवाल है। राजवर्धन जी की है, जीतू राय, अभिनव बिंद्रा या फिर दोस्तों गगन नारंग। किसकी है दोस्तों? अभिनव बिंद्रा। अभिनव बिंद्रा, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे अभिनव बिंद्रा। अच्छा दोस्तों अब ओलंपिक की बात आई तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी कब गठित हुआ था? 1894 में हुआ था। पहला ओलंपिक कब खेला गया था मॉडर्न ओलंपिक दोस्तों? ये खेला गया था 1896 में। ठीक है, कहाँ पे खेला गया था? ग्रीस की कैपिटल एथेंस में। कहाँ पे खेला गया था? ग्रीस की कैपिटल एथेंस में खेला गया था, ये आपको याद रखना है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर ओलंपिक में सबसे पहले किसने दोस्तों मेल में अगर सिंगल गेम अगर हम बात करते हैं तो किसने जीता था? केडी जाधव जी ने जीता था। ठीक है, केडी जाधव किससे रिलेटेड थे दोस्तों? रेसलिंग से रिलेटेड थे। किससे दोस्तों? रेसलिंग से रिलेटेड थे। और कौन सी पहली महिला थी? तो कर्णम मलेश्वरी दोस्तों। कौन दोस्तों? कर्णम मलेश्वरी थी जिन्होंने मेडल जीता था। ठीक है, और वो किसमें जीती थी? वेट लिफ्टिंग में। लेकिन पहले स्वर्ण पदक जीतने वाले कौन थे दोस्तों? अभिनव बिंद्रा जी थे, ये याद रखेंगे। ठीक है, very good Christopher, Parle ji, Mangesh, Swati. अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों। अगला, अच्छा दोस्तों ओलंपिक की जब बात आई तो ये भी पूछा जाता है कि 2016 का कहां पर हुआ था दोस्तों? 2016 का रियो में हुआ था। 2020 का कहां पर हुआ दोस्तों? ये हुआ टोक्यो में। कहां पे दोस्तों? टोक्यो में हुआ। और दोस्तों टोक्यो में आपको पता है नीरज चोपड़ा जी का नाम याद रखिएगा, नीरज चोपड़ा जी ने दोस्तों गोल्ड मेडल जीता था। ठीक है, और दोस्तों अब 24 में होगा, चार चार साल का गैप होता है, तो वो कहां पर होगा? पेरिस में होगा। पेरिस कहां पर है? फ्रांस में है। 2028 कहां पर होगा दोस्तों? लॉस एंजलिस। लॉस एंजलिस कहां पर है? यूएसए में, ठीक है। और 2032 का कहां पर होगा दोस्तों? ब्रिस्बेन में होगा। कहां दोस्तों? ब्रिस्बेन में होगा, ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। तो ये कुछ दोस्तों डिटेल है जो आपसे बार बार पूछी जाती है, ठीक है। चले आगे। Very good Rahul, Bright very good, Sheikh Ali very good, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, dash are the only bird that can fly backward. दोस्तों डैश एकमात्र पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ सकते हैं। कौन? Common cranes, mallards, whooper swan और हमिंग बर्ड। जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सा होगा। यहाँ पे कह रहे सर हमिंग बर्ड होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर? तो दोस्तों जितने लोग हमिंग बर्ड हमिंग बर्ड कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा दोस्तों? हमिंग बर्ड यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों हमिंग बर्ड स्मॉलेस्ट बर्ड है दोस्तों, सबसे छोटी चिड़िया होती है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों ऐसी कौन सी बर्ड है दोस्तों जिसकी आई बॉल जो है वो पूरी रोटेट नहीं कर सकती, इसलिए दोस्तों वो पूरी मुंडी को रोटेट करता है, हेड को रोटेट करता है। चलिए बताइए फटाफट से देखते हैं कितने लोगों को पता है। ऐसी कौन सी बर्ड है जो क्या करती है, अपने नेक को पूरा रोटेट कर लेती है देखने के लिए। वेरी गुड, रवि रंजन ने सबसे पहले बताया। रवि रंजन जी क्या बात है, रात में लगता है उल्लू की तरह पढ़ाई करते हैं आप, है ना? ठीक है, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है। आउल जो है दोस्तों वो क्या करता है, वो पूरे मुंडी को ही रोटेट कर लेता है, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन के लिए, चलिए अगला। अच्छा दोस्तों बर्ड के अध्ययन को कहते क्या है, चिड़िया के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी। क्या कहते हैं दोस्तों? ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। कंफ्यूज नहीं होइएगा, याद रख लीजिएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा दोस्तों, which of the following pair of Indian revolutionaries and organisation is correctly paired. दोस्तों भारतीय क्रांतिकारियों और संगठनों की निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही सुमेलित है? देखिए दोस्तों जब टीयर टू के लिए जा रहे हो आपको दोस्तों वहां पर कुछ क्वेश्चन स्टेटमेंट वाले भी मिल सकते हैं, मैच द फॉलोइंग के भी मिल सकते हैं और कुछ इस तरह के भी मिलेंगे, ठीक है। तो बदरुद्दीन तैयब जी बॉम्बे प्रेसिडेंसी, महादेव गोविंद रानाडे मद्रास महाजन सभा, या Surendranath Banerjee East India Association, या एम वीरा राघव राघवचारी पूना सार्वजनिक सभा। यहां पर कह रहे हैं कुछ लोग ए ऑप्शन, कुछ लोग कह रहे हैं सर सी ऑप्शन। तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन, बदरुद्दीन तैयब जी यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे। बदरुद्दीन तैयब जी दोस्तों फर्स्ट मुस्लिम थे। क्या दोस्तों? फर्स्ट मुस्लिम थे जिन्होंने दोस्तों आईएनसी को प्रिसाइड किया था, इंडियन नेशनल कांग्रेस को प्रिसाइड किया था अठारह सौ सतासी में। कौन सा सेशन दोस्तों? मद्रास सेशन, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलें अगले सवाल पे। वेरी गुड, यहां पर क्रिस्टोफर, स्वाति, राहुल, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल, लेकिन उससे पहले लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, one third of the member of the legislative और विधान परिषद और legislative council retire after every year dash year. Vidhan Parishad के एक तिहाई सदस्य प्रत्येक कितने वर्ष के बाद सेवानिवृत्त होते हैं? पांच, एक, दो और छह।
दो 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 कह रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे आंसर दे दो, तो दे दिया आंसर दो, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर यह पूछा जाता है, देखिए राज्य में लेजिस्लेटिव असेंबली होती है जिसको हम लोग कहते हैं विधान सभा कहते हैं। क्या दोस्तों विधानसभा ही कहते हैं ना? हाँ जी। और एक होती है लेजिस्लेटिव काउंसिल जिसको हम लोग कहते हैं विधान परिषद। क्या कहते हैं दोस्तों? विधान परिषद कहते हैं। और दोस्तों ये दोनों अगर किसी स्टेट में रहेंगे तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? बाइकैमरलिज्म है। क्या दोस्तों? बाइकैमरलिज्म। बाइकैमरलिज्म कहाँ से लिया गया है? ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया, ब्रिटेन की कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया, संविधान से लिया गया है, ठीक है। कितने ऐसे राज्य हैं जहां पे दोस्तों आपको द्विसदनी मिलेगा? छह ऐसे राज्य हैं। उसके लिए दोस्तों हम लोगों ने क्या पढ़ा था दोस्तों, फटाफट से बताएंगे। कैसा बम था दोस्तों, जल्दी से बताइए कैसा बम था, याद है कि नहीं है? कटा बम था कि फटा बम था? कटा बम था। के से क्या हो गया था? कर्नाटक। टी से क्या हो गया था? तेलंगाना। ए से क्या हो गया था? आंध्र प्रदेश, ठीक है। बी से क्या हो गया था दोस्तों? बिहार हो गया था। यू से उत्तर प्रदेश और एम से महाराष्ट्र, ठीक है। चलें आगे। अनुराग सर ये डेली क्लास होती है। जी अनुराग ये डेली क्लास होती है, आफ्टरनून को होती है, दो बजे से तीन बजे आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। रात में भी क्लास होती है, वहां पर भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, जहां पे दोस्तों हम लोग मिक्स क्वेश्चन करते हैं। ग्यारह बजे रात को होती है, एक बजे तक, ठीक है। तो रात को भी होती है और दोपहर में भी। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। और एक बार सर स्निग्धो क्या बताना है एक बार ये, अच्छा कटा बम, कटा बम बताना है, ठीक है। के से देखिए ये ट्रिक है, कटा बम आपने पढ़ा था, फटा बम की जगह कटा बम। के से कर्नाटका हो गया, टी से तेलंगाना, ए से आंध्र प्रदेश, बी से बिहार, यू से उत्तर प्रदेश और एम से महाराष्ट्र, ठीक है। चलें आगे, चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए दोस्तों ये रहा, Hola Mohalla festival started by Guru Gobind Singh ji is majorly celebrated in which of the following state of India. ठीक है दोस्तों, आपसे पूछा गया गुरु गोविंद सिंह जी द्वारा शुरू किया गया होला मोहल्ला उत्सव जो है भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रमुख रूप से मनाया जाता है। बहुत ही सिंपल है दोस्तों, मध्य प्रदेश, नागालैंड, केरला, पंजाब। यहाँ से दोस्तों आपको हिंट भी मिल गई, इनके जो गुरु थे गुरु जी के नाम से आपको हिंट भी मिल गई। तो यहाँ पे दोस्तों जितने लोग पंजाब पंजाब कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। अच्छा गुरु गोविंद सिंह जी दोस्तों कौन से नंबर के थे? टेंथ नंबर के थे। इनके लिए भी हमने ट्रिक देखी थी दोस्तों, दस गुरु थे टोटल। कितने गुरु थे दोस्तों? दस गुरु थे, ठीक है। उसके लिए एक बार और ट्रिक देख लेते हैं। ना अंग अमर, क्या दोस्तों? ना अंग अमर, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर सेम रहेगा दोस्तों जो अपन पढ़ रहे हैं। ना अंग अमर राम और हर हर हर, तीन बार दोस्तों, हर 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 तेग गोविंद, ठीक है। ये अपन ने ट्रिक पढ़ी थी, ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर यही रहेगा। सबसे पहले नानक जी आए फर्स्ट नंबर पे, फिर उसके बाद अंगद जी, अमरदास, राम से रामदास, और से अर्जन, हर से हर गोविंद, हर से हर राय, हर से हर कृष्णा, तेग से तेग बहादुर और गोविंद से गोविंद सिंह, ठीक है। ये दस गुरु याद करने की ट्रिक थी, ठीक है। आगे बढ़े, वेरी गुड सुप्रभा, निहारिका, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, Which of the following dance form is also known as royal dance of Ladakh? निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य रूप लद्दाख के शाही नृत्य के रूप में भी जाना जाता है? याक डांस, कोशान डांस, जबरो डांस या फिर शोंडोल डांस? कौन सा होगा दोस्तों?
वेरी गुड निहारिका, बहुत बढ़िया। बाकी लोग क्या कहेंगे दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी से। तो दोस्तों जितने लोग शोंडोल डांस शोंडोल डांस कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, शोंडोल डांस हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, the Kalaimani sorry the Kalaimani awards are given in which of the following states of India. दोस्तों कलैमामणि पुरस्कार जो है भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में दिए जाते हैं? तमिलनाडु, तेलंगाना, केरला और उड़ीसा। कहां पे दिया जाता है दोस्तों? केरला कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं सर तमिलनाडु होना चाहिए, ओके। तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पर तमिलनाडु तमिलनाडु कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, तमिलनाडु करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए, SI unit of pressure is expressed in dash. दबाव की एसआई इकाई का आ, को किसमें व्यक्त किया जाता है? Newton square metre square, newton per metre square, newton square metre और न्यूटन मीटर। किसमें किया जाता है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू टू कह रहे हैं तो दोस्तों चलिए, तो प्रेशर, प्रेशर दाब, दाब क्या होता है दोस्तों? प्रेशर की अगर हम बात करते हैं, pressure is equal to force upon area, यही होता है क्या दोस्तों? और फोर्स किसमें होता है? न्यूटन में होता है और एरिया मीटर स्क्वायर में, तो क्या हो जाएगा? Newton per metre square, option number two. इसी को हम लोग क्या कहते हैं? पास्कल कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? पास्कल कहते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, the legend Vempati Chinna Satyam was associated with which dance form. प्रसिद्ध व्यक्ति वेम्पति चिन्ना सत्यम जो है किस नृत्य शैली से संबंधित हैं? कुचिपुड़ी, कथकली, भरतनाट्यम और मोहिनीअट्टम। किससे दोस्तों? फटाफट से बताएंगे। कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी कह रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बिल्कुल यहाँ पे कुचिपुड़ी करेक्ट आंसर होगा। कुचिपुड़ी कहाँ का है डांस दोस्तों? आंध्र प्रदेश का है, एक शास्त्रीय नृत्य है, क्लासिकल डांस है, ठीक है। क्लासिकल डांस कितने दोस्तों? आठ क्लासिकल डांस है, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़े अगले सवाल पे, लेकिन उससे पहले सभी लोग फटाफट से क्या करेंगे दोस्तों, लाइक करेंगे और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दोस्तों, which of the following scientist won the Nobel prize in physics in 1918 for the discovery of energy quanta. दोस्तों आपसे पूछा गया 1918 में एनर्जी क्वांटा की खोज के लिए निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक को ने भौतिक का नोबेल पुरस्कार जीता था? Werner Heisenberg, Louis de Broglie, James Chadwick और Max Carl Ernst Ludwig Planck. जल्दी से बताइए। मैक्स प्लैंक, मैक्स प्लैंक, क्या बात है दोस्तों, जितने लोग मैक्स प्लैंक कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर होने वाला है, ठीक है। आगे बढ़े अगले सवाल पे। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके स्क्रीन पर ही रहा, in which year was the Central Vigilance Commission, ठीक है, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में सीवीसी कहते हैं, उसको कब एस्टेब्लिश किया गया? सरकार द्वारा केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ चौरानवे, चौवन, सत्तर और चौसठ। कब की गई दोस्तों?
यहाँ पे चौसठ कह रहे हैं आकिब, ओके। बुशरा जी कह रहे हैं सर होना चाहिए चौसठ। बाकी लोग क्या कहेंगे दोस्तों, क्या यहाँ पे चौसठ करेक्ट आंसर है या फिर नहीं है? तो दोस्तों जितने लोग चौसठ चौसठ कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, उन्नीस सौ चौसठ। अच्छा दोस्तों हाल ही में सीवीसी जो है बने थे, ठीक है, वो कौन बने थे दोस्तों? सुरेश एन पटेल जी थे क्या दोस्तों? फटाफट बताएंगे, अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नहीं है तो आप बताएंगे, ठीक है। सीवीसी तो ये हो गए। Chief election commissioner, chief election commissioner वो भी हाल ही में बने थे, मतलब 2022 में ही, तो राजीव कुमार थे क्या, राजीव कुमार, ठीक है। और C J I chief justice of India वो भी हाल ही में बने थे, डी वाई चंद्रचूड़। दोस्तों इनके ऊपर सवाल पूछा गया था कि डी वाई चंद्रचूड़ कौन से नंबर के दोस्तों ये हैं, तो पचासवें नंबर के हैं, ये आपसे सवाल पूछा गया था, ठीक है। चलें आगे। Very good Niharika, Kamlesh, Sushil, Christopher, very good. अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने दोस्तों मिक्स क्वेश्चन किए हैं for SSC CGL tier 2। इसी तरीके से दोस्तों ये डेली क्लास होती है मंडे टू फ्राइडे। कब दोस्तों? मंडे टू फ्राइडे ये क्लास होती है, ठीक है, दोपहर को दो बजे से लेके तीन बजे तक, जहां पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो और नाइट में भी जुड़ सकते हो दोस्तों ग्यारह बजे से एक बजे तक, ठीक है। और दोस्तों इसकी पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी? इसकी पीडीएफ मिल जाएगी दोस्तों आपको टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे आपको जाना है, सिर्फ सर्च करना है at the rate Gaurav sir testbook, ठीक है, या फिर आप इसको स्कैन कर सकते हो या डायरेक्टली सर्च कर सकते हो गौरव मौर्य सर testbook. मैं लिंक आपको दोस्तों शेयर कर देता हूं, ठीक है, जस्ट अ मिनट। ये रही लिंक दोस्तों आप लोगों के लिए टेलीग्राम की लिंक, जिससे आप लोग यहां पर जुड़कर क्या कर पाओगे, पीडीएफ भी कलेक्ट कर पाओगे। सॉरी फॉर द स्पैम, ठीक है। अच्छा दोस्तों यहाँ पे बहुत से लोग पूछ रहे थे कि सर कोर्स कैसे अवेल करें। कोर्स मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप अवेल कर सकते हो। सिंपली आपको क्या करना है दोस्तों, आपको चले जाना है यूट्यूब पे। कहाँ पे दोस्तों? यूट्यूब पे जाएंगे। यूट्यूब पे जाने के बाद दोस्तों testbook supercoaching चैनल पे चले जाएंगे, ठीक है, testbook supercoaching चैनल पे जाएंगे अपन। चलिए चलते हैं। यहाँ पे जैसे ही सुपर कोचिंग चैनल पे जाएंगे दोस्तों, लाइव क्लास चल रही है अपनी, इसी लाइव क्लास पे चले जाएंगे। लाइव क्लास पे जाने के बाद आपको जस्ट अ मिनट, हाँ जी, यहाँ पे आपको क्या करना है, लाइव क्लास पे जाने के बाद डिस्क्रिप्शन पे आ जाना है। और दोस्तों जिन्होंने लाइक नहीं किया सबसे पहले तो लाइक करेंगे। और यहाँ पे जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन ओपन करोगे आपको लिंक मिल जाएगी दोस्तों super coaching by India top educator. तो दोस्तों इसको जैसे आप ओपन करोगे ये डायरेक्टली आपको उस पेज पे ले जाएगा जहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सुपर कोचिंग के सामने देखिए यहाँ पर दोस्तों ड्रॉप डाउन ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, SSC नॉन टेक और सीएचएसएल की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो सीएचएसएल पे क्लिक करोगे। और यहाँ पे दोस्तों देखिए अप्लाई, ये 284 का है, आप अप्लाई करोगे कूपन कोड, क्या करोगे अप्लाई दोस्तों, कूपन कोड गौरव एम। क्या करेंगे दोस्तों, G A U R A V M. जैसे ही आप इसको अप्लाई करोगे दोस्तों आप देख पाओगे ये 269 का हो जाएगा और आप यहाँ पे अपनी तैयारी भी कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। होमवर्क जो दिए गए दोस्तों उसको जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपका प्रैक्टिस होता रहे। मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ रात को 11 से 1 बजे, जहां पर हम लोग करेंगे इंपॉर्टेंट पॉलिटी के आज सवाल। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।